एलो फ्रेंड्स मैं हूँ विभा, वेलकम तो मैं चानल विभास्पाइस्ट आज मैं आपके लेकर आए हूँ पीनट चटनी की रेसिपी यह चटनी खाने में बहुत टेस्टी होती है लेकिन बनाने में बहुत आसान है इस चटनी को आप इडली के साथ डोसे के साथ या फिर पराटे के साथ सर्फ करिए यह सब के साथ खाने में बहुत अच्छी लगती है तो आईए इसको बनाना शुरू करते हैं पीन चटनी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहां पर ले लिया है एक जार और इसमें हम लोग डालेंगे बुनी हुई मूंवली आपको यहां पर कच्छी मूंवली नहीं यूजकरनी है भुणी हुजकरनी है आपके घर पर धट पर शुन जुसको के चिलका निकाल दीजे इसके से बाद पर मैं हम इसमें डाल भी धे शाट कर दिया है इसको मैं हरे मिर्च काल गालाए है मिर्चा कर दिया है यहां पर मैंने 1 टेबल स्पून जीरा लिया है, इसके बाद फिर हम लोग इसमें डाल देंगे 1 टेबल स्पून नीबू का रस, अगर आपके पास नीबू का रस नहीं है तो आप चाहे तो हमली का पल्पी डाल सकते हैं, फिर मैंने डाल दिया 1 टेबल स्पून शॉल्ट और यहां भी पानी पानी डाला है, जादा पानी एक लाद पानी डालेगे नहीं तो चटनी जो है वो अच्छे से पिसेगी नहीं तो फिर अब यहां जार बन करके अब मैं इसको ग्राइंड कर लेती हूं अब आप दिख सकते हैं कि चटनी गो मैंने एक बार पीस लिया है, अई इसको फीरचों पीस लेंगें तो आये हम लोग उसको फिरसे पीस लेते हैं आप देख सकते हैं कि मैंने कितने अच्छे से चटनी को पीस लिया है चटनी की कंशिस्टेंस सी ऐसी होनी चहिए ना यह जादा पतली है और ना जादा गाडी है तो लेकिन अभी यहाँ चटनी बनके रेडी नहीं हुई है अभी हमको इसका तड़का रेडी करना है तड़का रेडी करने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है तड़का पैन और फिर इसमें मैंने डाल दिया है तू टेबल स अच्छे से गरम करने तो सबसे पहले मैं इसमें डालोंगी महीन वाली राई यहां पर मैंने महीन वाली राय को डाल दिया है इसमें इसको चटकने देंगे इसके बाद पिर मैं डाल रही हूं इसमें धुली हुई उड़त की दाल इसको भी हमको जादा नहीं पकाना है बस हलका सा इसको रोस्ट कर लेना है इसके बाद भी मैं इसमें डाल दे रही हूँ दो खड़ी हुई लाल मिर्च और फिर चार से पांच करी लीव्स इन सब को डालने के बाद इसको अच्छे से फ्राय कर लीजे इसमें इसको एक बाद मैंने चम्मस से चला दिया है कि हर चीज जो है वो अच्छे से पक जाए अब बस तड़का जो है वो रेडी है आई हम लोग इसको चटनी में डाल देते हैं तो बस यहां पर मैंने तड़के को चटनी में डाल दिया है आप देख सकते हैं कि तड़का डालने से ही चटनी जो है कितनी अच्छी लग रही है देखने में और तड़का डालने से चटनी का जो फ्लेवर है वो अपने आप बढ़ जाता है बस फिर हम लोग तड़के को अ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हैं तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिलकुन मत भूलेगा सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजेगा ताकि जब कभी भी मैं नए वीडियो को अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ, बबाई, थैंक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियोज